Faridabad की जेसी बोस यूनिवर्सिटी में आज स्वामी विवेकानंद की जयंती के अवसर पर राष्ट्रीय युवा दिवस कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने बतौर मुख्य अतिथि शिरकत की और युवाओं से संवाद भी किया। कार्यक्रम की शुरुआत राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय द्वारा दीप प्रज्वलित कर की गई। इस अवसर पर उन्होंने युवाओं को बधाई दी और स्वामी विवेकानंद जी के जीवन पर प्रकाश डालते हुए युवाओं को जागरूक किया।
स्वामी विवेकानंद जैसा भारत को पहचान में लाने का कोशिश किया है, लेकिन आज प्रौद्योगिकी दृष्टि से, यानी डेवलपमेंट के दृष्टि से, प्रगति के दृष्टि से भारत को बहुत ऊंचाई में लाने के लिए उनका जो भी प्रयास चल रहा है, उनको उन्होंने अच्छा ही कहा, 21वीं सदी भारत की सदी होगी।
वहीं कैबिनेट मंत्री मूलचंद शर्मा ने भी युवाओं को संबोधित किया और फरीदाबाद की धरती को ऋषि पराशर की धरती बताते हुए और स्वामी विवेकानंद की जीवनी के बारे में युवाओं को अवगत करवाया। वहीं यूनिवर्सिटी के कुलपति ने भी राज्यपाल और उच्च शिक्षा मंत्री मूलचंद शर्मा के यूनिवर्सिटी प्रांगण में पहुंचने पर आभार व्यक्त किया और स्वामी विवेकानंद की जीवनी पर प्रकाश डाला।
जीवन में चलते हुए आपको कई अवरोधों का सामना करना पड़ता है और कई बार सफलता और विफलता दोनों आती हैं। ये जीवन के अभिन्न अंग हैं। सफलता और विफलता को किस तरीके से निपटना है वो स्वामी जी के जीवन से सीख सकते हैं।
स्वामी विवेकानंद जी महाभारत से हमारा बहुत बड़ा फरीदाबाद का एक और YMC university का बहुत बड़ा एक आपस में इस यूनिवर्सिटी का जो महाभारत के रूप से जुड़ा हुआ है। महाभारत में वेद व्यास जी ने जो 18 अध्याय लिखे थे, महर्षि पाराशर जी का अपना मंदिर पहाड़ के अंदर और उनके पुत्र वेद व्यास ने 18 अध्याय भी पहाड़ के ऊपर फरीदाबाद पर लिखे थे।
बता दें कि आज स्वामी विवेकानंद की जयंती है, जिसे राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसी उपलक्ष्य पर जेसी बोस यूनिवर्सिटी में आज कार्यक्रम आयोजित किया गया, जहां पर राज्यपाल के साथ उच्च शिक्षा मंत्री मूलचंद शर्मा खासतौर पर इस कार्यक्रम में पहुंचे, जहां उन्होंने यूनिवर्सिटी के छात्र छात्राओं के साथ स्वामी विवेकानंद की जीवनी पर विचार साझा किए। पंजाब केसरी टीवी के लिए फरीदाबाद से सुधीर शर्मा की रिपोर्ट।